है या एलो स्टुडेंट्स आज दे लेक्चर दे फीच असी डिसकूस करने जा रहे है एर ब्रेकिंग सिस्टम लास्ट लेक्चर जी अभी टॉपिक स्टडी किता सी गा एर ब्रेकिंग सिस्टम उन आज दे लेक्चर जी एसे टॉपिक नूं कॉंटिनीव कर देयाँ तो सिखा एक लेयाउट सिखी एक ओवर्वियू सिखा उन असी थोड़ा डिटेल दे वेच एर ब्रेकिंग सिस्टम नो स्टड़ी करांगे इंपोर्टन टॉपिक है इस करके ज्यादा टाइम लग रहे हैं एर ब्रेकिंग सिस्टम दे वेच सब तो पहले हो की कहन देने में पार् o air braking system दे में पार्स ने नम्बर one air filter नम्बर two compressor नम्बर three unloader valve नम्बर four air reservoir नम्बर five brake valve नम्बर six pressure gauge नम्बर seven safety valve नम्बर eight brake chambers नम्बर nine low pressure indicator नम्बर ten stop light switch नमबर 11 एर बोटल फॉर सप्लाइग एर तुदी इन्फलेशन ओफ टायर नमबर 12 एर कुट रिलीस वाल नमबर 13 लास्ट लिम्टिंग प्रेशर वाल ऐसारे जड़े कॉंपोनेंट्स ने एर ब्रेकिंग सिस्टम दे कॉंपोनेंट्स ने जड़े एर ब्रेकिंग सिस्टम दे वेची यूज होंते ने असी की करना है असी एनना विच्छों कुछ चीजा लाइक एर फिल्टर कंप्रेसर अनलोडर वाल या उस तो बाद आगया ब्रेक वाल प्रेशर गेज सेफटी वाल ब्रेक चैंबर्स जड़े एनना चो में पार्ट्स ने तो ब्रेकिंग सिस्टम दी एक इसे भी ब्रेकिंग सिस्टम दा एक लेयाओत है वेक इद्दा एर आई एक एक एर फिल्टर जो पास किती इस एयर कम प्रसिभार कुप आ है तो सप रेल के रजबाएर कियों चलिये तही से और होस्त आश्एरी सवीशुंस साथ सदेशें इसकि ता दावर्ज यृारक्स और करें सब्कें सब्सक्राइब यह इस तो इलावा इसी इंफलेशन करन तो इलावा इसी वाइपर वगरा वीच ला सकते हैं यह बड़े काम ने जड़ी एसी कंप्रेस्ट इर दिया अपने भाइक कर देवेचे कार सकते हैं हाँ हाँ मैं और काम प्रेसियर दे डीक्ति उडी आप्रेंट जांते अपने अपने ब्रेक अपपलाई और रिज्ट अपलाई होए लग गयाने उनना सैसरीज नूवी एर जड़ी जाएगी और रिजर्वायर तो जाएगी रिजर्वायर तरह दा टैंक हो गया चिरियन द्रसी एर नूँ स्टोर करांगे लेओट बारियों की केंदे ने डी एर इल सक्ड थ्रू दी एर फिल्टर बाइदी कंप्रेसर एंडी सेंट टू दी रिजर्वायर तो जड़ी एर है उन्हों सक्कोन करेगा उन्हों सक्क करेगा कंप्रेसर कि दे थ्रू एर फिल्टर दे थ्रू ते पेज जिगा कि दे विच हैज़ेटा कंप्रेसर लगायए कंप्रेसर स्यूлу सक्क रना एट्मोस्टेविच्ट्य इस इस करना उस Prophet ज्法 techncan पाश करांत टो पासियस लोगिए वस्तांजाद कंप्रेसर नेकी कित हा एर नेकिंद कंप्रेसर टोएगी ह ereट यॉ जड़ों रिजर्वाइर दे अंदर जड़ा प्रेशर है वह एक प्री डिटर्माइंड वैल्यू ते पहुंझ जाएगा ते अन्लोडर वॉल्व की करेगा प्रेशर नू फर्दर राइज नहीं होंदेगा तुसी देखो कंप्रेसर दे उपर एक अन्लोडर वॉल्व लगा है कंप्रेसर दे बिल्कुल नाल एक अन्लोडर वॉल्व लगा है अन्लोडर वॉल्व दा कम की है अन्लोडर वॉल्व ने कंप्रेसर दे वेच जड़ी एयर है उन्हों उदा प्रेशर एक लिम्टिड वैल्यू तो राइज नहीं होंदेना मतलब एक लिम्टिड वैल्यू तक तक उदा प्रेशर राइस होएगा उस तो बाद प्रेशर नो ज्यादा वदन नहीं देगी वेंदी प्रेशर इंसाइड दी रिजर्वायर रिजर्वायर दे अंदर जिड़ा पां एर पेजदे पर यां कंप्रेस करके उदे जदो प्रेशर दी वैल्यू एक लिम्टिड वाल उस लिम्ट कर देगा बड़ जिद्धाहीं अंदर प्रेशर पां लिया थे अंदर वर्या प्रेशर दाप्यां यह चक्ड़ मतलब की हो गया हैक्तराइड सेफटी वौ्फ हो गया जैड़ा किसे भी रिजर वर कि प्रेशर नों हाई रहा यह उनकर दापिया वेंदी प प्रेशर जिदो वद गया अंदर दुबारा खुल लेगा ते ये प्रेशर जिड़ा है अंदर दुबारा राईज होना स्टार्ट होएगा तो एंलोडर वल्डा कम की ओ गया हुआ जदो प्रेश मद गया ऑद जिला करता मिदा विलात्त रिवनने सब्रहका यहीं ने समर कंमिज़ सब्सक्क्राइब passenger की सेर्फ में उसे टेम नीना सब्सक्राइब अगोगी करेंदे वन दी फूट पैडल is pressed for applying brakes the compressed here from reservoir through the through the brake wall and X against the diaphragm in brake chamber कर दे किए जदो ब्रेक पैडल नूँ प्रेस कर देया ना उस टाइम ते की होग दै ब्रेक वाल जड़ाना ओ प्रेस होंदे है असी जदो भीन दी फूट निस प्रेज्ट फॉर अप्लेंग ब्रेक्स, दी कम्ढेस्ट येर फॉर थू दी ब्रेक वॉल्व, एक्ट अगेंस दी डैफ्राम इन दी ब्रेक चैमबर्श, असी ब्रेक पैडल नुं प्रेस किता एर ज्री रिजर्व वर्वर दे व्चो निकलके ब्रेक फिर्णस फड़यत ॉ मिपड़िया सब्सक्राइब और नितने होगा इसप्राइब उर्टो ब्रेक चैंबर ते अंदर प्लेक्स करेंगर coarse ऐगा अधर किये एक फुश रोड लगा है स्प्रिंग कंप्रेसों Nap 0 स्टार्ट और इनलेते बारने किस्ट रेगी आ WE आपा देख रहे हैं एग डायग्राम में ब्रेक चैंबर दा जदो उसी ब्रेक चैंबर नो डिटेइल दे विच स्टड़ी करांगे ओधो फिर दुबारा इस डायग्राम बारे डिस्कुशन होएगी फिलहाल होना ने की क्या जदो फुट पैडल नो उसी प्रेस किता जड़ी आदर नो एक रायग्राम प्रेस और फोर्स लगी टेए ढरेट आधा फीट daks यर्फ कितो अंदर जबड़ निटा होगी अगओ की कहनते ने तेर और सेपरेट ऐर ब्रेकड चैंबर होंगे और activity जाङी कारब बीटि सब्सकर ने देख होते मात्त fromLS टिब्रेक ब्रेकडरोड टनाज दे रोड टेक रोड अपरेट दी ब्रेक शू कैम्स विच इन टर्ण एक्सपैंड दी शूज तो अपलाई दी प्रेक जड़ी ब्रेक रॉड़ दे ओफी करेगी प्रेक पेडल नूछ जड़ी ब्रेक वाल रेटरंस टू दी ओफ पोजिशन जड़ा ब्रेक वाल उसी गिया जड़ा ओपन पजिशन ते आइ जिदो ब्रेक वाल वाफ पॉजिशन ते आ गया कटिंग वाफ सप्लाई ओफ एर टुदी रिजरवार एड़ी सेम टाइम उस टाइम ते क्योएगा जड़ी एर दी सप्लाई ये और रिजरवार दे नालो कट जाएगी ओपनिंगे वाल विच लोज दी एर टू अपरेटिंग इन दी ब्रेक चैंबर्स टू एसकेप एंड दी ब्रेक सार रिलीस जदो असी ब्रेक पैडल नूर रिलीस करांगे उस टाइम ते क्योएगा जड़ी ब्रेक चैंबर्स दे अंदर एर पर यी सिगी एर गई सिगी ओ एर क्योएगी एसकेप हो जाएगी मतलब बार निकल अपने आप मतलब अपना एफट है और खतम कर देगी ते ब्रेक्स जिरिया ने रिलीस हो जन गया जिदो उसी ब्रेक पैटल नों प्रेस करांगे नों गयाँ अगोगी के है सेफ्टी वल और फेटे ट्टी टू ऑटेकशलु आर पडेशेटी परपस और प्रेशर इंडीकेटेश इंडिटेश इनसाइड दी जिर्वार प्रेशर इंडिकेट की करेगी इस इंडिकेट करेगी हुँन शी की करना है हुँन कले कले पार्ट नूँ अपने टेश देवेच स्टडी करना है description of main parts of air brake system जेड़े अपना parts starting ते study किते सब्सक्राइब हैं जैड़े most important parts ने उनना भारे आपा थोड़ा details दे विच study करांगे सब तो पहले अपा गाल कर दिया air filter दी air filters are used to prevent dust and dirt and any type of foreign particles to enter inside the system एर फिल्टर के लिए जिड़ा नाम तो पता लगदा एब जड़ा एर नूँ फिल्टर करता एर नूँ साफ करता है तान जो किसे तरह दी डुस्ट जड़ी मित्टी पगएरा जा कट्टा वगएरा है जा गंध्गी वगएरा है बार्दा कोई भी फोरन पार्टीकल सिस्टम जैंतर इंसर्ट मांकाशल पवे ओं एर फिलिटर ता काम में इट इस मांचेड़ेव एर फिल्टर नू चैयसी ते मांच किता जांदा है इट थे द्रेन प्लग फॉर द्सट मिल्ट विच इन साइड डिर फेल फिल्टर दे वेच एक ड्रे फ्लग वी ओट फिल्टर तो असी इंहीं पैसेज उएगा एक वरेट पेसेज होएगा एक फिल्टर होएगा इनलेट पैसे दीशों एयर नीएंटर करना है ऑट लेट पैसेज में बाहर निकलने से टे स्थ्टर लगगा है उदा कम की होएगा यह नूँ साफ करना एनी फोरन पार्टिकल और डस्ट पार्टिकल डिपोजिट इन दी बॉटम फ्रॉम वेर इट इस रिमूवड बाई ओपनिंग दी ड्रेन प्लग जेडा भी फोरन पार्टिकल डस्ट डर्ट जो भी अंदर इक अठा होएग उन्हों वसी कि दा बार काट सकते हैं ड्रेन प्लग नूँ ओपन कर सके एक उसी डाइग्राम देख सकते हो एग डाइग्राम जिड़ा है एर प्लग दाइग्राम है अंदर एक फिल्टर एलिमेंटे स्प्रिंग गे उपर टॉप कवर है नीचे वी वाशर लगी ये नीचे अपर ड्रेन फ्लग नूँ घोल के जदो मर्जी एर फिल्टर चों बार कर सकते हैं जिडिन अंदर गंद्री विएरा इकठी हो गई तो एह सिखा तोड़ा पहला पार्ट जिड़ा सिखा एर फिल्टर बूजा पार्ट एजी कंप्रेसर एंग नूप पता ये कंप्रेसर की क करेगा इंक्रीजिड प्रैशर औरे प्रेशर नों करेगा प्रैशर में ग्रीजिड करेगा मतलभ करेगा 1946 कि चरेगे वह शधरहिद करेगा कम्रेसर 11 9 he सब्सक्राइब मतलब जड़ी हाई प्रेशर एर जड़ी कंप्रेशर ने प्यादा किती ओ पाइप लाइन दे थू रिजर वाइड तक गई तो अग्गे भी जड़ों ने जाना एयर ने उन्हें भी पाइप लाइन दे थू जाना ऐसीगा तो अड़ा सेकंड पार्ट जिड़ टो दिड़ेर एंड एर डिजर वाइड दी आउसे अनलोटर वाल नूशी किते मांट कर देया एन नों मांट किता जन्तले कंप्रेसर ते रिजरवायर दे विच्कार दी फंक्शन अव्चन अफ बिसवाल में स्बट्रोल दी प्रेशर ये इंसाड दी रिजर वायर इस वाल दा कम किये वी साथे रिजर्वायर दे अंदर किनना प्रेशर अपना रखना चानने या उन्हों कंट्रोल करने लिए असी अन्लोडर वॉल्व यूस कर देया दी वॉल्व रिसीज दी एयर तो दी अट्मोस्फेर विची सप्लाइड बाई दी कंप्रेसर सो देट दी रिजर् हाई प्रेशर वली ना उन्हों एट्मोस्फेर देविच रिलीस करते हैं एट्मोस्फेर देविच चंट देना है तां जो रिजर्वायर दे अंदर जिड़ा एयर दा प्रेशर है ओ प्रीडिट्रमाइंड वैल्यू तो ज्यादा ना वदे मतलब जिन्नी वैल्यू सी पहले वदन नहीं देना एक लिमिट दक प्रेशर नू रखना है जे उस तो ज्यादा प्रेशर होंदा आएगा ते उन्हों एट्मोस्फेर देविच रिलीस कर देना है फोर्थ पॉइंट फोर्थ पॉइंट है जी एयर रिजर्वायर इट स्टोर्स दी कंप्रेजड एयर इन सच सब्सक्राइब करता है कानु जदों भी ब्रेक लगान दे लई एयर दी लोड पर वेत इसानु एंपल क्वांटिटी देवेच मतलब काफी ज्यादा क्वांटिटी देवेच एयर जड़ी यह ओं मिल सके फॉर ब्रेकिंग उप्रेशन इट और स्टोर्स दी एयर विच इस ब्रेकिंग ली यूउस कर सकते हां वाइपर चलांदे लिए युज कर सकते हां टायरांदे वेच इन्फलेशन दे लिए यूज कर सकते हां जेड़ा एर रिजर वायर असी यूज करांगे एर ब्रेकिंग सिस्टम दे वेचे ओधी जेड़ी वॉल्यूम होएगा ओवी तो लेके पच्ची लीटर तक दा वॉल्यूम होएगा एर रिजर वायर दा नेक्स्ट फिफ्ट पॉइंट आग्या जी सेफटी वाल इफ़ंक्शन ऑफ सेफटी वाल इस तो अपन इफ एक्सेशिव एर प्रेशर इस बिल्ट इनसाइड दी एर इस रवायर वो एट एक्सेशिव एर प्रेशर शूद नो डेमेज और एक्सप्लोर दी रिजर वायर ज्यादा अंदर एर नाइकठी हो जबे फॉर एक्सामपल ये वी पच्ची लीटर दा कंप्रेस्ट एर डा रिजरवर टैंक के और अधर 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 ज्यादा फिल कर दो आगेना थे उन्हें बर्स्ट कर जाना उने फट जना टैंक ने इस करके टैंक जड़ा है ओफट ना लिमेट तक बना आके रखता है मतलब प्रैशर नुब बदन तो रोगता है जे प्रैशर अंदर ज्यादा हो गया चैंब रिजरवर देंदर ते उले नाल क्योंगा आपने रिजरवर फटंदा डार रहेगा उन्हों वाइड करने लई एक असी सेफ्टी वॉल्व यूज कर रिजरवर देनाल कनेक्ट किता जाएगा इयर इंसाइट दी रिजरवर कॉसे समीलास्टिक डीफोर्मेशन ओफ दी डाइफ्राम जेडी एयर डाइफ्राम अपने रिजरवर देंदर होएगी ओधे ड्रेक्ट कुंटेक्ट दे वेच प्रैशर गेज़ दाडाइफ्राम वेचे लेटिक डीफोर्मेशन होएगी थोड़ा चेंज आएगा। घिलप आफ जेंब फिनीयन अरेंजमेंट with the help of some pinion arrangement the elastic deformation of diaphragm rotates the pointer and this rotation of pointer on the dial give us the reading of pressure inside the reservoir जेदो diaphragm दुते pressure प्या diaphragm दे विज़ डीफोर्मेशन होई उस डीफोर्मेशन दे कारण सानु एक मतलब variation आई उस pinion arrangement दे नाल एक pinion जोरा पर रेंजमेंट रगाँगे और एच थोड़ी डीफोर्मेशन आएगी और रोटेट करेगी पीनियन दी सुई जिदो सानु सुई ओली मूव करेगी तो सानु रीडिंग में जाओगी वही किन्ना पैसा किन्ना मतलब प्रेशर अंदर जिड़ा है ओ इंक्रीज होया है इस गेज इस माउंटेड इन फ्रंट ओफ द्राइवर डैशबोर्ड था डैशबोर्ड दैशबोर्ड तो डैशबोर्ड रीड कर सके विकन्हाँ रिजरोवर देविच प्रेशर हो चुकिया है इस तुसी देख चुकियो दो अपने टॉपिक जड़ेने और रहे ने ब्रेक वाल ते ब्रेक चेमबर यह सी डिसकस करांगे नेक्स लेक्चर देवेज दोनु लेंथी टॉपिक्स ने सो दोनों और ऊसी warrior carry स्टडी कराँ अजली आध नए नाई बाकियो सी next lecture तिक्ष कराँ अ क्याट